तथागत बुद्ध भारत के पहले व्यक्ति हैं जिन्हें पूरे विश्व में महामानव के रूप में जाना जाता है। बुद्ध कालखंड से लेकर अब तक विश्व के सभी बौद्ध लोग बुद्ध का प्रथम स्नान ये उत्सव बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाते आए हैं। भारत में भी इस उत्सव को मनाया जाता था, पर प्रतिक्रांति के बाद इस उत्सव का ब्राह्मणीकरण हुआ और इस उत्सव का संबंध कृष्ण से जोड़ दिया गया। केरल राज्य में कृष्ण का मरमकुलंगरा श्री कृष्ण मंदिर है। मंदिर परंपरा के अनुसार छोटे छोटे बच्चों को चावल चुरा कर खाना पड़ता है। जो बच्चा चावल खाने की रस्म पूरी करता है, उन बच्चों को मंदिर में जाने की अनुमति दी जाती है। केरल का ये मंदिर मरमकुलंगारा श्री कृष्ण मंदिर नाम से प्रसिद्ध है। इस मंदिर में 16 दिन के बच्चे को प्रवेश दिया जाता है। बच्चे की सुरक्षा के लिए उन्हें पवित्र स्नान उन्हीं को लिए दिया जाता है। ये मंदिर बालकृष्ण यानी छोटे कृष्ण को समर्पित है। मंदिर की धारणा ये है कि देवता इन बच्चों को खतरों और व्यवहार संबंधी समस्याओं से बचाते हैं। उन्हीं कुली या कुंजी कुली के बाद बच्चे के शरीर के चारों ओर पवित्र धागा बांधा जाता है। जो लोग मंदिर के पास रहते हैं, वे सात से बारह दिन तक उन्हीं कुली करते हैं। ऐसा माना जाता है कि ये स्नान अनुष्ठान तर्कहीन, भय, चिंता, बेचैनी और अनुशासनहीनता जैसी समस्याओं को रोकता है या धो देता है। इस मंदिर के पुजारी कहते हैं कि कृष्ण ने राक्षस पूतना को मोक्ष दिया था, जिसे उसे जहर देने के लिए भेजा गया था। जब यशोदा इस डर से चिल्लाई कि कृष्ण को जहर दिया गया है तो भगवान विष्णु उनके सामने प्रकट हुए और पास के कुएँ से खींचे गए पानी को बच्चे पर अमृत बनाकर डाला। इसलिए यहाँ के मंदिर के कुएँ के पानी को दिव्य माना जाता है और इसका इस्तेमाल बच्चों को नहलाने के लिए किया जाता है। ये उत्सव कृष्ण जन्माष्टमी के दूसरे दिन यानी नंद उत्सव के दिन मनाया जाता है। जब तथागत बुद्ध का जन्म हुआ था तो पूरे जम्मू द्वीप में उत्सव की तैयारियाँ की गई थीं। चक्रवर्ती सम्राट अशोक के काल तक ये प्रथा बुद्ध के स्नान से जुड़ी थी, पर कुछ समय बाद प्रतिक्रांति के बाद इन ब्राह्मणों ने इस उत्सव का स्वरूप ही बदल डाला और उसका संबंध काल्पनिक फर्जी कहानियों से जोड़ दिया। आज भी विश्व के कई हिस्सों में शिशु बुद्ध को स्नान करने के लिए सुगंधित पानी का उपयोग करके बुद्ध का जन्मदिन मनाया जाता है। तीन बार शिशु बुद्ध की मूर्ति पर सुगंधित पानी डाला जाता है। बुद्ध मूर्ति पर तीन बार पानी डालना ये हमारे शरीर, वाणी और विचारों की शुद्धि का प्रतीक है। क्रोध, लोभ और अज्ञान को मिटाने के लिए ऐसा जरूरी है, ऐसी बौद्ध लोगों में मान्यता है। हमारा मन गुणों के ज्ञान की खेती के लिए शुद्ध किया जा सके, इसलिए बुद्ध मूर्ति को जल अर्पित करते हैं। भारत में भी बुद्ध का स्नान बहुत प्रसिद्ध था, लेकिन लालच, क्रोध और अज्ञान की यांत्रिक अशुद्धता को साफ करना कहीं अधिक कठिन है। यही बुद्ध अनुष्ठान के स्नान का सही अर्थ है। बौद्ध और गैर बौद्ध समान रूप से इस महत्वपूर्ण अनुष्ठान में भाग लेने के लिए आते हैं।
जिसमें शिशु द्वारा बुद्ध के सामने ईमानदारी से घुटने टेकना और कंधे पर तीन बार पानी डालना शामिल है। तथागत बुद्ध का प्रथम स्नान इतना प्रचलित हुआ कि पूरे विश्व में वैशाख मास में मनाया जाता था और आज भी मनाते हैं। भारत में भी बुद्ध का प्रथम स्नान बहुत प्रसिद्ध था, पर काल्पनिक फर्जी कहानीकारों ने कृष्ण स्नान की कथा बनाई और उसका संबंध कृष्ण से जोड़ दिया। दरअसल कृष्ण जन्माष्टमी और नंद उत्सव के दिन बच्चों को स्नान कराने की प्रथा तथागत बुद्ध के प्रथम स्नान से ही पड़ी है। बुद्ध के स्नान का ऐतिहासिक महत्व है, इसलिए बुद्ध स्नान को सामने रखकर ही कृष्ण जन्माष्टमी और नंद उत्सव की ये परंपरा शुरू हुई है, जिसका सीधा संबंध कृष्ण से नहीं बल्कि तथागत बुद्ध से है। ऐसे कई ऐतिहासिक तथ्य हैं जो है तो बुद्ध धर्म से संबंधित, पर उसे काल्पनिक कहानियां बना बनाकर इन ब्राह्मणों ने हड़प लिया और लोगों को गुमराह किया। दरअसल ये गपोड़ियों द्वारा बनाया हुआ धर्म है, जिसमें कहीं से कहीं तक सच्चाई नहीं है, बल्कि ये लोग दूसरों को कॉपी करके उनके इतिहास में घालमेल करके नया धर्म बना लिए, जो आज से हजार साल पुराना भी नहीं है। जब भी कहीं किसी भी सभ्यता का साक्ष्य मिलता है या प्रमाण मिलता है तो ये लोग उसे अपनी संस्कृति बना लेते हैं और अजीब अजीब तर्क देकर सोशल मीडिया के थ्रू उसे लोगों के मन में बैठा दिया जाता है कि हाँ, ये हमारे हिंदू धर्म का हिस्सा है और फलाने फलाने साल पहले खो गया था, अब मिल गया। ऐसा ही भारत में बुद्ध के साथ हुआ, जहाँ उन्हें हड़पने के लिए नकली कहानियाँ बनाकर अपना झूठ लिख दिया और प्रचारित कर दिया। ये सील आपको दिख रही है, ये सील पहली सदी में उत्तर पश्चिमी पाकिस्तान से मिली है, जो गांधार कला की एक शिल्प है, जिसमें तथागत बुद्ध को जब वे छोटे थे उन्हें नहलाया जा रहा है, जो आप भी देख ही रहे हैं। जब उनका जन्म हुआ तब उनका पहला स्नान कराया गया। ध्यान रहे, यहाँ कोई काल्पनिक कृष्ण को नहीं नहलाया जा रहा। चलो एक और प्रमाण दे ही देता हूँ। ये शिल्प देखो, यहाँ भी शिशु बुद्ध का प्रथम स्नान दिखाया गया है। ये शिल्प लगभग तीसरी शताब्दी की है, गांधार शिल्प है। अफसोस यहाँ भी इनके काल्पनिक धर्म के काल्पनिक कृष्ण कहीं नहीं दिख रहे। चलो आ जाओ, एक और दिखाता हूँ। अब ये देखो, ये शिल्प भी शिशु बुद्ध के प्रथम स्नान को बताती है। पांचवी सदी के आसपास चीनी कलाकारों ने शिशु बुद्ध को उनके पहले स्नान दिए जाने और सात कदम उठाने के प्रसंगों को यहाँ प्रतिमा के रूप में दर्शाया है। शिशु बुद्ध की अधिकांश प्रतिमा कोरियाई और जापानी मूर्तियों में है, वे नग्न नहीं है, बल्कि शरीर के निचले हिस्से पर धोती पहने हुए हैं और कमल के आसन पर खड़े हैं। मैंने यहाँ पर काफ़ी सारा प्रमाण दे दिया है कि प्रथम बुद्ध के स्नान को ही कृष्ण स्नान बनाकर पेश किया गया है लोगों के सामने। मैंने आप सभी को यहाँ प्रमाण दिखाया ना, वो जमीन से खुदाई में ही निकले हैं, इसलिए वो वास्तविक हैं। बाकी आप जो कृष्ण स्नान के फोटोओं को दिखाकर झूठा प्रचार कर रहे हैं वो बिल्कुल गलत है, वो सच नहीं है। और अगर आप उस फोटो को सच मान रहे हैं तो अभी भी आप सच को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं जो आपके सामने है। ऐसे कई ऐतिहासिक तथ्य हैं जिन्हें हमें ठीक तरह से समझना होगा और तथागत बुद्ध का सही इतिहास सबके सामने लाना होगा।